देखिए एक क्वेश्चन और दे, देखते हैं, binomial कोफिशिएंट से रिलेटेड है। क्या क्वेश्चन है? R equal to zero to n r plus two upon r plus one n C r equal to two power eight minus one upon six, then n पूछा है। क्या होता है, कई बार क्वेश्चन को लॉजिक से करें, थोड़ा देख के करें तो कई बार जल्दी हो जाता है। मेथड तो बताऊंगा ही, पर अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पर लिखा है 6, यहाँ पर लिखा है एन, यानी आर एन तक जाएगा, और अगर यहाँ आर है तो एन तक जाएगा तो एन प्लस वन सिक्स होना चाहिए, तो एन की वैल्यू अगर 5 ले लोगे तो अपने आप ही 6 तक चला जाएगा, यानी आप इस, इस स्टेप पे भी आंसर दे सकते हैं। अब रहा सवाल मेथड से कैसे करेंगे, क्या उसकी अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए, वो भी आपको समझाता हूँ। तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें, सबसे पहले अगर हम बात करें तो क्वेश्चन कुछ ऐसा है, summation r equal to zero to n r plus two upon r plus one n C r. चाहो तो आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो, r equal to zero to n r plus two है तो r plus one plus one upon r plus one N C R भी लिख सकते हैं, यानी आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं जीरो टू एन, इसको ये कैंसिल कर दोगे तो N C R plus summation, अलग अलग लिख रहा हूँ, zero to n one upon r plus one और ऊपर आ जाएगा एन सी आर। अब एन सी याद रखिएगा, summation r equal to zero to n N C R two power n होता है। कैसे? क्योंकि जब आप वैल्यू रखते हो जीरो तो N C zero, N C one, N C two, N C three up to N C n, and इसका समेशन ही क्या होता है, टू पावर एन होता है, राइट। इसका समेशन टू पावर एन होता है। अब यहां पर इसको कैसे निकालेंगे वो भी बता रहा हूं। जब भी अपॉन में आए तो लॉजिकली तो इंटीग्रल करते हैं उसको, पर अगर आप देखो फिर से वही बात आ जाएगी कि अगर आप एन की जगह यहाँ एन रखोगे बाद में और फाइव प्लस वन रखोगे तो आपका क्वेश्चन 6 आ जाएगा। तो आंसर तो आप इस स्टेप पे देख सकते हो। तो आपको एक तरह से ये मिल गया बेटा, इस वाले पोर्शन का तो रिजल्ट मिल गया 2 की power n plus summation r equal to zero to n N C R upon r plus one, right, r plus one. अब देखिए यहां पर अगर हम उसको कैसे सॉल्व करते हैं वो अलग से बता रहा हूं कि अगर आप इस समेशन को सॉल्व करना चाहें, जैसे आपने आर की वैल्यू 0 रखी तो आपको मिलेगा N C zero upon one, फिर 1 रखी तो N C one upon two, N C two upon three, N C four upon four, sorry three आएगा, N C three upon four, इस तरह से टर्म चलेंगे बेटा। और इसका जो समेशन होता है वो आपको पता होना जरूरी है कि इसके समेशन को हम कैसे निकालते हैं। तो 1 प्लस एक्स की पावर एन का एक्सपांशन होता है C zero, C one x, C two x square up to C n x power n. जब भी कभी मल्टीप्लाई में कोफिशिएंट आए तो याद रखिए डिफ्रेंशिएट करिए, जब भी कभी डिनोमिनेटर में आए तो हमेशा इंटीग्रेट करिए। इसको इंटीग्रेट कर दीजिए 0 से 1 में 1 प्लस एक्स की पावर एन डी एक्स, इसको भी इंटीग्रेट करिए 0 टू 1 में, C zero C one x. ये टेक्निक इसलिए बता रहा हूं कि आपको पता तो हो कि कैसे लिखे जाते हैं रिजल्ट्स, है ना। और क्वेश्चन को अगर आप लॉजिक से करोगे तो कितनी जल्दी सॉल्व हो सकता है। अब इसका इंटीग्रल क्या होगा, वन प्लस एक्स की power n plus one upon n plus one, zero to one. Zero to one इसलिए रखते हैं कि वन रखने पे एक्स खत्म हो जाता है तो हमें जो कोफिशिएंट निकालने मिल गए। अब इसका क्या होता, C zero x C one x square by two C two x cube by three up to, एक बढ़ता जा रहा है, सी एन एक्स की power n plus one upon n plus one, zero to one. अब आप जब वन रखेंगे तो मिलेगा टू पावर एन और जीरो रखेंगे तो मिलेगा minus one upon n plus one. ये एक तरह से इधर का रिजल्ट हो गया। इक्वल टू यहां देखिए क्या आएगा, सी जीरो वन रखोगे तो C one by two C two by three up to C n upon n plus one. तो यानी आपका जो क्वेश्चन मैंने जहां छोड़ा था इस स्टेप पे, ये इसका समेशन मिल गया। तो इसका ये समेशन मिल गया, तो आप यहां पर क्या लिख सकते हैं देखिएगा। अब आप यहां लिख सकते हो two power n plus two power n minus one upon n plus one, right. Cross multiply कर दीजिए आप, इसमें two power n plus one मिलेगा यहाँ पर, है ना बेटा, sorry two power n plus one, two power n plus one minus one upon n plus one. तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा n plus one into two power n plus two की power n into two minus one upon n plus one. अब आप टू की पावर एन कॉमन ले लो तो n plus three minus one upon n plus one. अब इससे कंपेयर कर दो तो टू की पावर एट दिया और नीचे सिक्स दिया, तो अगर मैं एन के प्लेस पर फाइव ले लूं तो देखिए क्या आएगा, टू की power five, five plus three eight minus one upon five plus one, two का एट मतलब टू का क्यूब, तो ये हो गया बेटा टू की power eight minus one upon six. तो this is the right answer. Clear, note कर लीजिए।